हमारे सबी लेटिस निउस पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए निउस इन हिंदी चैनल को और साथ में घंटे के बटन को दबाना को बजार में आते ही रॉयल इंफिल्ड की ये दो बाइके मचा रही है तैल का बिगरी में छोड़ा सबको पीछे तो दोस्तों वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा ओमबर 2018 में लाँच होने वाली रॉयल इंफिल्ड इंटरसेप्ट 650 और जीटी 650 अपने सेंग्मेंट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक बन गई है लाँच के पांच महीने के विक्री ने इंको 5,160 यूनिट का आकड़ा छू लिया है विक्री के मामले में इसकी सफलता बेजोड है क्योंकि इस सेंग्मेंट में किसी अन्य बाइक ने इतनी बड़ी संक्या को नहीं क्रॉस किया है उस तो रॉयल इंफिल्ड 650 टूिंस की विक्री नॉमबर के लाँच होने के बाद से दिन बर दिन बढ़ती जा रही है नॉमबर 2018 में इसकी 325 यूनिट की विक्री हुई जो दिसंबर में बढ़कर 629 यूनिट हो गई थी जनवरी 2019 में बिक्री इसकी होई थी 1060 यूनिट रही जो फरवरी में इसकी यूनिट की विक्री होई थी 1440 यूनिट थी मार्च 2019 के लगते ही इसकी विक्री हो गई थी 1700 यूनिट तक की विक्री कम्प्लीट हो गई थी इस बाइक की ज़्यादा डिमांड इसकी कीमत पे वजा से है Royal Infield 650 Twins की दोस्तो कीमत जो है वो है 2.5 लैक रुपी शुरुवाती कीमत रखी गई है इसमें दोस्तो आपको 648 CC का पैट्रोल, Twins and Fuel Injector Engine के माध्यम से अपनी शामता पावर बढ़ाती है जो आपको 47 BHP का पावर और 52 Nm का टॉक जनरेट करवाने में शक्सम है इस स्पीड गेर बॉक्स द्वारा इंजन को संचालित किया गया है इससे स्लीब एसिस्टेंट, क्लच और डूल चेन वाला ABS के साथ पेश किया गया है तो दोस्तों ये आपको Royal Infield की बाइक कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताए और साथ सक वीडियो को लाइक करना ना भूले क्योंकि आपका एक लाइक भी हमालिया बहुत important रखता है तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में धन्यवाद